Do you love me? Tell me, do you love me? If you love me, then I love you too! वा गुच्नावाला, वा गुच्नावाला, क्या समाँ पानद है आपने? क्या समाँ पानद है? ये सोशल मीडिया पर तुफान बत्तमीजी मचा कर कहते हैं कहते हैं के यूथ हमारे साथ है ओ भाई ये है असल यूथ पाकिस्तान की ये असल यूथ जो मेरे सामने बैटी हुई है क्यूं मैं घलत कहता हूँ बोलो गुज्रावालावालो नौजवानों ओजरा हाथ कड़ा कर के बताओ असल पाकिस्तान की यूथ ये है या कोई और है कितने हो कितने हो जो तीस साल से चोटी उमर के हुज़रा हाथ कड़ा करो तीस से कम वाले तीस उमर में तीस से कम वाले हाथ कड़ा करो वो कहते हैं यूद हमारे साथ है वो यूद नहीं ये यूद जो असल पाकिस्तानी है बड़े चोटे का एहतराम करते हैं माँ बाप की इज़त करते हैं और गरीबों का ख्याल करते हैं चोटों को प्यार करते हैं बड़ों का अदब करते हैं ये है असल यूद पाकिस्तान की और इस यूद के साथ नवाज शरीफ का दिल दड़कता है इन्शाला जब तक आपको बाइसत रोसगार नहीं मिलता नवाज शरीफ चैन से कभी नहीं बैठेगा अभी शबाज शरीफ साब कह रहे थे कि हमने करप्शन कम किया और ये हम नहीं कह रहे ये ट्रांस्पेरिंसी इंटरनेशनल कह रहा है कि नवाज शरीफ के दौर में मुस्लिम लीग नून के दौर में करप्शन सबसे कम थी बैस करप्शन सबसे कम नहीं थी सिरफ सिरफ करप्शन सबसे कम नहीं थी और रोटी की कीमत भी सबसे कम थी और आटे की कीमत भी सबसे कम थी और फिर चीनी की कीमत भी सबसे कम थी गी की कीमत भी सबसे कम थी पट्रॉल की कीमत भी सबसे कम थी और भीजनी की कीमत भी सबसे कम थी थी या नहीं थी बोलो क्या आज नवाश्रीफ सच बोलता है या जूट बोलता है लोट शेडिंग भी हमने खत्म की और पाकिस्तान से गुर्बत भी खत्म हो रही थी और डालर की कीमत भी सबसे कम नवाज शरीफ के दोर में थी और स्टॉक अक्सचेंज चववन हजार पे चली गई तरक्की की रुफ़तार छेफ फीसद हो गई आईमफ आईमफ ने कहा जब हम ने आईमफ को ख़दाहाफिस कहा तो आईमफ कहता है कि पाकिस्तान अगर इसी रुफ़तार से तरक्की करता रहा तो आइंदा पाकिस्तान को आईमफ की ज्रुरत नहीं होगी लेकिन देखो शूम ये किस्वत बस बस पलवानों बख ठेर जो बस करो मन गये था जो मन गये थो ये पलवानों आज मैं भी पाक बाई यह राश्री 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 तो और और सुनो मुझे पता है कि आप माशाला बहुत जोश-खुरोश है आप में लेकिन दौर याद करो जब नवाज श्रीफ वजिर राजम था तो पाकिस्तान में सी पैक आया और पाकिस्तान के अंदर साट अरब डौदर की सरमाया कारी हो रही थी और ये धरने कर रहे थे ये इसलामाबाद में धरने कर रहे थे हम काम कर रहे थे हम बिजली के कारखाने बना रहे थे हम मोटर वे बना रहे थे ये शवाज शरीफ साहब ने शवाज शरीफ साहब ने यहाँ पे बेहतरी इन तरक्य के काम किये है ओवरेट बिश शवाज शरीफ साहब ने बनाया ये सारे तरक्याती काम शवाज शरीफ साहब ने यहाँ पे किये नाम वो मिरर लगा रहे हैं काम सारे खुद कियें और कहरें नवाज श्रीफ ने करवाएं चलें बेश श्वाज श्रीफ साहब आपकी बड़ी मेरबानी शुक्रिया आपका श्वाज श्रीफ साहब ये बिजली के कारखाने भी शबाज श्रिफ साब ने लगवाए थे मोटर वे भी शबाज श्रिफ साब बनवा रहे थे और मैं आपको दावे से कहता हूँ दावे से भाई सुनो गुज्णावाले वाले मेरे भाईयो सुनो पलवानो तुसी भी सुनो मेरी गल नेरे बदामना प्यागरो गल भी सुड़ागरों मेरी तो अगर वो दौर रहता और मेरी चुटी ना कराई जाती ये जजज जो खुद स्थीफा देके जा रहे हैं आज जो आइंदा चीफ जस्सिस बनने वाला जजज था वो चुट वो असीफा थेके घर चला गया वो जजज था जिसने मुझे सजाद दिलवाई सजाद दिलवाई बतार वजीर आजम मेरी चुटी करवाई भाई ठैर जो ठैर जो नए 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 कोई दारा नहीं भी ठैर जो मेरी बात सुनो जल्दी आप लेट आए हो आप इस स्टेडियम में लेट आए हो और अब हमने मगर्ब से पहले पहले हेलिकॉप्टर ने जाना है तो मैं जल्दी खत्म करूँगा मेरे बाद मर्यम नवाज श्रीफ ने बात करनी है तो अगर वो दौर रहता अगर वो दौर रहता मैं दावे से कहता हूँ अगर अगर वो दौर रहता है